हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back to the video. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं luna की। दोस्तों लास्ट टू डेज़ के अंदर luna के अंदर हमें 125% का पंप देखने को मिला है और आने वाले दिनों के अंदर भी क्या luna में इसी प्रकार का पंप देखा जा सकता है? आप सब लोगों के डाउट इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूँ और इस वीडियो के एंड तक आपको पता लग जाने वाला है luna के अंदर ये पंप क्यों आया है और क्या आने वाले दिनों के अंदर हम लोग luna से पैसा बना सकते हैं क्या। दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पर नया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसी प्रकार की वीडियोस आगे देखने के लिए। और अगर आप इस वीडियो को लाइक करते हो तो मेरा जो मोटिवेशन है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बढ़ जाने वाला है इसी प्रकार की वीडियोस आगे और बनाने के लिए। तो चलिए दोस्तों आज वाली हमारी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले की रिक्वेस्ट रहेगा, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, because वहाँ पर हम लोग आपके साथ क्रिप्टो वर्ल्ड की हर एक न्यूज़ सबसे पहले शेयर करते रहते हैं ताकि आप लोग क्रिप्टो वर्ल्ड की हर एक न्यूज़ से अपडेटेड रहें, राइट। अब दोस्तों अगर हम लोग luna की करंट सप्लाई की बात करें आज की, जो कि है 6.9 ट्रिलियन की, वहीं सर्कुलेटिंग सप्लाई है 6.5 ट्रिलियन की। दोस्तों luna की सप्लाई बढ़ने का रीज़न हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, जहां पर luna का खुद का एक स्टेबल कॉइन है यूएसटी। जब दोस्तों यहाँ पर यूएसटी अब डीपैग हुआ, यानी एक डॉलर से प्राइस नीचे गया यूएसटी का, तो यहाँ पर इनका मैकेनिज्म कुछ इस प्रकार से है, जब ये लोग यूएसटी को बर्न करते हैं तो मार्केट के अंदर luna मिंट होते हैं, यानी luna की सप्लाई बढ़ती है। तो जिस प्रकार से इन्होंने यहाँ पर यूएसटी के प्राइस को फिर से एक डॉलर ले जाने का ट्राई किया, उस हिसाब से यहाँ पर मार्केट के अंदर तेज़ी से यहाँ पर जो luna है वो मिंट होना स्टार्ट हुए और आज के दिन luna की जो सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो 6.5 ट्रिलियन के ऊपर आ चुकी है। अब यहाँ पर मार्केट के अंदर काफ़ी लोग मैं देख रहा हूँ जो वीडियोस बनाकर बता रहे हैं कि आने वाले दिनों में luna एक डॉलर, दस डॉलर, सौ डॉलर तक चला जाएगा, जिसके चक्कर में लाखों लोग अपना पैसा गंवा रहे हैं इस प्रकार की वीडियोस देखकर। अब इस वीडियो में आपको पता लगेगा कि आखिर वैल्यू किस प्रकार से डिसाइड होती है किसी भी कॉइन की। ऑलरेडी हम वीडियोस बना चुके हैं। दोस्तों अगर आज के दिन जो करंट वैल्यू luna की चल रही है, और दोस्तों किसी भी कॉइन की हम मार्केट कैप को देखकर बता सकते हैं कि वो कॉइन आने वाले टाइम में कितना एक्स कर सकता है, राइट। उसी प्रकार से आज के दिन luna की जो करंट वैल्यू है, अगर आप इस करंट वैल्यू को सर्कुलेटिंग सप्लाई से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको luna का करंट मार्केट कैप पता लग जाएगा। आज के दिन luna के अंदर टोटल पैसा 1.2 बिलियन डॉलर का लगा हुआ है। इसी प्रकार से मैं एक डॉलर का एग्जाम्पल लेता हूँ जिसको मैं सर्कुलेटिंग सप्लाई से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो मेरे पास करंट मार्केट कैप आ जाएगा, जो कि निकलेगा 6.5 ट्रिलियन डॉलर का। यानी आज के दिन अगर luna को एक डॉलर भी जाना है तो उसके लिए luna के टोटल मार्केट कैप को 6.5 ट्रिलियन डॉलर का होना पड़ेगा। और क्रिप्टो वर्ल्ड की टोटल अगर करंट मार्केट कैप की बात करें जो कि है 1.3 ट्रिलियन डॉलर का, आज के दिन क्रिप्टो मार्केट के अंदर टोटल 1.3 ट्रिलियन डॉलर का यहाँ पर दोस्तों जो टोटल पैसा डला हुआ है लोगों का। और अगर luna ही यहाँ पर 6.5 ट्रिलियन चला जाएगा, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, तो इसीलिए अगर luna को एक डॉलर जाना है तो उसके लिए जो पॉसिबिलिटी यहाँ पर आज के दिन बन रही है वो है, अगर luna को हाई क्वांटिटी के अंदर बर्न किया जाता है, यानी डेड एड्रेस पर भेजा जाता है, तो उससे यहाँ पर क्या होगा, जितना ज़्यादा luna को बर्न किया जाएगा उतना ज़्यादा यहाँ पर इसकी सप्लाई कम होगी, और सप्लाई कम होगी तो ऑटोमेटिकली luna की यहाँ पर वैल्यू बढ़ जाएगी। और दोस्तों यहाँ पर कुछ टाइम पहले Binance के सीईओ सीजे की तरफ से भी बार बार ये यहाँ पर उनको ट्वीट करके बोल रहे थे कि आप luna को हार्ड फोर्क करके नई चैन लाकर नया कॉइन मत लेकर आओ, आप अपने पुराने ही कॉइन luna की सप्लाई इतनी ज़्यादा जो बढ़ चुकी है इसकी सप्लाई को बर्न कर दो, जिससे क्या होगा कि इसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी। अब सबसे बड़ा दोस्तों जो प्रॉब्लम आ रहा है आज के दिन वो है कि आज के दिन लोगों ने बहुत कम वैल्यू के अंदर luna के अंदर लाखों कॉइन्स ले रखे हैं। अगर आज के दिन आप लोग लाखों कॉइन लेने जाएंगे तो आपको कुछ 10-20 डॉलर पे करने पड़ेंगे, राइट। तो इसी को देखते हुए यहाँ पर डॉग कॉइन की तरफ से 21 मई को इन्होंने एक ट्वीट किया था। डॉग कॉइन कौन आपको पता है, luna के को फाउंडर। इन्होंने यहाँ पर एक डेड एड्रेस TWITTER पे शेयर किया था और बोला था कि जिन भी लोगों के पास luna यहाँ पर है वो आप इस डेड एड्रेस पर भेजो ताकि हम यहाँ पर luna को बर्न कर सकें। अब दोस्तों luna को बर्न करने का मतलब ये नहीं है कि luna को जलाना है, नहीं, luna का बर्न या किसी भी टोकन को बर्न करने का मतलब होता है कि एक ऐसा डेड एड्रेस जिस एड्रेस का किसी के पास भी एक्सेस ना हो, यानी कोई भी पर्सन उस एड्रेस को एक्सेस ना कर सके। तो एक डेड एड्रेस यहाँ पर डॉग कॉइन की तरफ से शेयर किया गया है, जहाँ पर कम्युनिटी के बीच में इन्होंने बोला है कि आपके पास जितने भी एक्स्ट्रा जितने भी luna है आप इस डेड एड्रेस के ऊपर भेजो। और यहाँ पर दोस्तों मैंने एक्सप्लोरर के ऊपर इस डेड एड्रेस को ओपन भी करके रखा है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों दो दिनों के अंदर इस डेड एड्रेस के ऊपर 275 मिलियन luna कॉइन्स यहाँ पर इस एड्रेस पर रिसीव हुए हैं, यानी लोगों ने 275 मिलियन जो luna टोकन्स है वो यहाँ पर इस एड्रेस के ऊपर भेजे हैं। अब यहाँ पर दोस्तों जो आपको लास्ट टू डेज के अंदर luna के अंदर 125% का पंप देखने को मिला है, मेरा मानना ऐसा है कि जो हमें पंप देखने को मिला है इसका पंप का रीज़न ये बर्निंग है। 275 मिलियन टोकन्स को यहाँ पर बर्न किया गया है, जिसके चलते यहाँ पर हमें मार्केट के अंदर एक थोड़ी बहुत यहाँ पर हलचल देखने को मिली है। बट अगेन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जो टोटल सप्लाई, यानी आज के दिन आप मान के चलो एग्जाम्पल की 7 ट्रिलियन यहाँ पर टोटल सप्लाई है luna की, तो अगर यहाँ पर 200-300 मिलियन टोकन्स को ये लोग बर्न करेंगे ना तो उससे कोई मतलब नहीं है, उससे ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा luna के अंदर। आप लोग देखिएगा 275 मिलियन टोकन्स ही अभी तक बर्न हुए हैं, और ये बर्न दोस्तों जो हुआ है ये कम्युनिटी की तरफ से हुआ है। लोगों ने अपने खुद के luna टोकन्स को इस एड्रेस के ऊपर, इस डेड एड्रेस के ऊपर भेजा। आप देखिए किसी ने यहाँ पर 10 लाख luna कॉइन्स भेजे हैं, किसी ने यहाँ पर दोस्तों जो है डिफरेंट डिफरेंट 15 लाख, 50 लाख। अब यहाँ पर दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि लोग अपना यहाँ पर दोस्तों टोकन्स क्यों भेजें। अब यहाँ पर ये जो बर्निंग की जा रही है वो यहाँ पर लोगों के थ्रू ही की जा रही है, यानी लोगों ने जो टोकन्स बाय किए हुए हैं luna के, वही टोकन्स लोग इस एड्रेस के ऊपर भेज रहे हैं। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों के अंदर, अभी फिलहाल शॉर्ट टर्म के अंदर हमें luna के अंदर पंप देखने को मिल रहा है, लेकिन लॉन्ग टर्म में हमें पंप देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अभी आप देखिए ना यहाँ पर कल के दिन काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बर्निंग हुई थी luna के अंदर, यानी बहुत ज़्यादा लोगों ने luna के अंदर यहाँ पर डेड एड्रेस के ऊपर लोगों ने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर luna भेजे थे, लेकिन लोग कब तक भेजेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आज के दिन जैसा कि मैंने बताया लोगों के पास लाखों करोड़ों luna कॉइन्स हो रखे हैं, तो लोग यहाँ पर ये सोचकर होल्ड कर रहे हैं कि आज के दिन मेरे पास करोड़ों luna टोकन्स है, तो यहाँ पर आने वाले टाइम के अंदर अगर luna एक डॉलर भी चला जाता है तो मेरे पास जो लाखों करोड़ों टोकन्स है उनको सेल करके मैं तो करोड़पति अरबपति बन जाऊँगा।
लेकिन ध्यान रखिएगा आप लोग तब तक यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट नहीं बना सकते जब तक यहाँ पर luna के अंदर बर्निंग नहीं होती। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके बारे में लोग यहाँ पर ज़्यादा जानना ही नहीं चाहते। तो ध्यान रखिएगा luna ऐसे एक डॉलर जाने वाला नहीं है जब तक इसकी बर्निंग नहीं होती। और एक दोस्तों यहाँ पर न्यूज़ निकल कर आ रही है एम ई एक्स सी एक्सचेंज की तरफ से, और यहाँ पर ये बोल रहे हैं should we buy back Luna and proceed with Luna burn in order to decrease Luna circulation on the market. यानी ये बात कर रहे हैं कि हमें जो है luna की सप्लाई को कम करने के लिए बेसिकली यहाँ पर हम क्या करेंगे कि luna को बाय करेंगे बहुत ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर और यहाँ पर डेड एड्रेस के ऊपर luna को भेज देंगे, यानी बर्न कर देंगे, जिससे मार्केट में क्या होगा, सर्कुलेटिंग सप्लाई कम हो जाएगी। सर, जब सप्लाई कम होगी तो ऑटोमेटिकली टोकन की जो वैल्यू है बढ़ जाएगी। तो इसके रिलेटेड यहाँ पर एम ई एक्स सी एक वोटिंग सिस्टम चला रहा है और यहाँ पर ये कम्युनिटी से पूछ रहे हैं क्या हमें इस प्रकार का जो हमने डिसीजन लिया है क्या ये सही डिसीजन है। तो अगर आप लोग भी चाहें तो डेफिनेटली यार एम ई एक्स सी को वोट कर सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने लिंक देकर रखा है, अगर आपने एम ई एक्स सी पे अकाउंट नहीं बनाया तो अकाउंट बना लीजिएगा और वोट कीजिएगा, ताकि यहाँ पर जो इनिशिएटिव यहाँ पर उठाया है एम ई एक्स सी ने ये बाकी के एक्सचेंज भी उठा सके, ताकि हमें आने वाले टाइम के अंदर luna के अंदर एक अच्छा खासा पंप देखने को मिल सके। और वहीं दोस्तों हमने आपके साथ कुछ टाइम पहले luna के नए रिवाइवल प्लान के बारे में शेयर किया था, जहां हमने बताया था आज के दिन जो मार्केट के अंदर करंट टाइम के अंदर luna ट्रेड हो रहा है, इस luna का नेम चेंज करके ये लोग करने वाले luna क्लासिक, और इनका जो नया टोकन आएगा उसका नेम होगा luna. और इसी के चलते दोस्तों यहाँ पर अभी वोटिंग चल रही है। अभी वोटिंग के अंदर 66% लोग ये बोल रहे हैं कि ये जो प्रपोजल है इसको यहाँ पर एग्री कर रहे हैं, और नो के लिए जो है लोग वो है 0.37%। और ये वोटिंग अभी दो दिन तक और चलने वाली है, उसके बाद यहाँ पर पता लगेगा आखिर यहाँ पर क्या होने वाला है। लेकिन अगर करंट सिचुएशन की बात करें तो आज के दिन 66% के हिसाब से लोग यहाँ पर एग्री हैं इस रिवाइवल प्लान के लिए। और साथ ही में दोस्तों यहाँ पर काफ़ी लोगों का ये भी मानना है जब ये वोटिंग स्टार्ट हुई थी तो इस वोटिंग के अंदर 11 लाख से यहाँ पर ऑटोमेटिकली वोट से ही स्टार्ट हुई थी, यानी येस के लिए 11 लाख से वोटिंग ही डायरेक्ट स्टार्ट हुई थी, जीरो से स्टार्ट नहीं हुई थी। तो ये देखने वाली बातें हैं, आगे आने वाले टाइम में पता लगेगा हमें। बाकी दोस्तों यहाँ पर एक और न्यूज़ निकल कर आ रही है कि जो luna फाउंडेशन है ये इंटरनेशनल एक्सचेंजेस से यहाँ पर लोगों का डेटा ले रही है। जिन लोगों ने luna को बाय किया था या जिन लोगों ने luna को अभी होल्ड करके रखा है उनको यहाँ पर एयर ड्रॉप प्रोवाइड किया जाए, और जो एयर ड्रॉप मिलेगा वो नए luna टोकन्स का मिलेगा, क्योंकि पुराने luna जो टोकन्स है इनका नेम तो ये luna क्लासिक रख देंगे, यानी L U N C short form रहेगी, और जो नए टोकन्स आएंगे उनका एयर ड्रॉप पब्लिक के बीच में किया जाएगा, जिन भी लोगों ने luna को होल्ड करके रखा होगा या luna के अंदर लॉस किया होगा। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, क्या दोस्तों इंडियन एक्सचेंजेस के ऊपर भी आपको एयर ड्रॉप मिलेगा? क्योंकि काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे कि हमने इंडियन एक्सचेंजेस के ऊपर luna को बाय करके रखा है, तो क्या हमें इंडियन एक्सचेंजेस के ऊपर भी नए luna जो टोकन आएंगे इनका एयर ड्रॉप मिलेगा? तो दोस्तों जितने भी एक्सचेंजेस हैं उन सब एक्सचेंजेस के ऊपर जिन भी लोगों ने luna को होल्ड करके रखा है सभी लोगों को यहाँ पर luna, नए luna टोकन का एयर ड्रॉप मिलेगा।
सो, दोस्तों होपफुली आपके जितने भी डाउट थे वो क्लियर हो चुके हैं। और दोस्तों अभी सबसे बड़ा जो डाउट आ रहा है हर किसी व्यक्ति का, हर कोई व्यक्ति ये जानना चाहता है, क्या दोस्तों हमें luna को अभी करंट टाइम के अंदर बाय करना चाहिए क्या? क्या आने वाले दिनों के अंदर luna हमें प्रॉफिट दे सकता है क्या? तो अभी करंट सिचुएशन luna की इस प्रकार से है। अभी गैम्बलिंग की तरह दोस्तों यहाँ पर सीन बना हुआ है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो बर्निंग हो रही है luna की, ये कोई मैसिव क्वांटिटी के अंदर नहीं हो रही है, तो बहुत कम है। सेवन ट्रिलियन टोटल यहाँ पर जो सप्लाई है जिसका 275 मिलियन टोकन से अभी बर्न हुए हैं। दोस्तों इतनी ही टोकन से यहाँ पर luna के अंदर हमें वन डॉलर का टारगेट अचीव नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर करंट टाइम के अंदर आप luna के अंदर बाइंग करने की सोच रहे हो तो ये आपके लिए रिस्की इन्वेस्टमेंट रहेगी। दोस्तों क्यों रहेगी? Because यहाँ पर अभी कोई भी नहीं बता सकता कि यहाँ पर आपने जो इन्वेस्ट किया कब वो आपका यहाँ पर दोस्तों फिफ्टी परसेंट रह जाए इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोग करंट टाइम के अंदर luna के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पर गैम्बल कर सकते हैं, गैम्बलिंग कर सकते हैं। गैम्बलिंग में बेसिकली क्या रहता है, ए या बी का रहता है, कुछ भी एक आएगा, उसी प्रकार से आप दस पाँच डॉलर के हिसाब से इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर आप लोग पाँच दस डॉलर जो डाल रहे हो, अगर लॉस अफोर्ड कर सकते हैं आप, तभी वो पैसा डालिए, क्योंकि यहाँ पर मैं भी अभी इन्वेस्टमेंट नहीं करने वाला, पाँच सौ हज़ार दो हज़ार डॉलर नहीं डालने वाला, मैं केवल अभी बीस पच्चीस डॉलर से यहाँ पर अपना रिस्क लेने वाला हूँ, गैम्बलिंग करने वाला हूँ। या तो वो मेरे पच्चीस डॉलर जीरो बन जाएंगे या फिर मुझे वहाँ पर प्रॉफिट हो जाएगा। सो होपफुली आप सभी लोगों के डाउट यहाँ पर क्लियर हो गया है। और अगर ये वीडियो पसंद है डेफिनेटली वीडियो को अपनी तरफ से लाइक कर दीजिएगा। दोस्तों मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।